हेलो दोस्तों, Kitchen king Specialdishkitchenking में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, रक्षाबंधन का त्यौहार आने वाला है, तो आज मैं आप लोग के साथ रक्षाबंधन स्पेशल बिना मावा, बिना चाशनी, बिना मिल्कपावडर के सिर्फ एक कप दूध से बनने वाली ये mithai की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और ये झटपट बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर एक कढ़ाई या फिर पैन रखेंगे और फिर इसमें हम एक कप दूध डालेंगे और इसी के साथ इसमें हम तीन चौथाई कप चीनी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूध के साथ। और यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा है। हाई फ्लेम पे हमें दूध में अच्छे से उबाल आने देना है और इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि दूध जो है तले पे चिपके ना। तो ये देखिए, दूध में अच्छे से उबाल आने शुरू हो गए हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे लगभग इसे दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे, जिससे कि दूध अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी। तो अब इसमें हम एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने ऑरेंज कलर का फूड कलर लिया है। फूड कलर डालना इसमें पूरी तरीके से ऑप्शनल है। और यहाँ पर मैंने ऑरेंज कलर लिया है, आप अपने पसंद के कोई भी दूसरा कलर ले सकते हैं। और ये देखिए, दूध अच्छे से पक करके गाढ़ी हो चुकी है। तो अब इसमें हम एक छोटी चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप घी नहीं डालना चाहते हैं तो घी भी आप स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने घी को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब यहाँ पर मैंने दो कप dessicated coconut लिया है, इसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूध के साथ। और यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को लो रखा है और इसे हम लो फ्लेम पे अच्छे से दूध के साथ मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगी उसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें अच्छे से इसे दूध के साथ मिक्स कर लेना है। और ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद इसे हमें थोड़ी देर के लिए ऐसे ही चलाते रहना है। तो ये देखिए, मैंने गैस को बंद रखा है और बंद करने के बाद इस तरीके से हमें अच्छे से चलाते रहना है ताकि हमारी जो mithai है बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी। और इस तरीके से मिलाने के बाद अब इसे हमें पूरी तरीके से ठंडा होने देना है। उसके बाद हम इसकी mithai बनाएंगे। और ये देखिए, ये पूरी तरीके से ठंडी हो गई है, बस हल्का सा ही इसमें गर्माहट है। तो चलिए अब हम फटाफट से इसकी mithai बनाना शुरू करते हैं। तो इसे हमें थोड़ा सा और इस तरीके से मिला लेना है और उसके बाद हम इसकी mithai बनाना शुरू करेंगे। तो इस तरीके से हम हाथों में थोड़ा सा इसे ले लेंगे और इसे सिलेंडर के आकार में इस तरीके से बना लेंगे। ये देखिए, तो इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और इसकी साइज़ और आकार भी आप अपने पसंद के दे सकते हैं। मैं इसे सिलेंडर के शेप में बना रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने एक mithai बना करके तैयार कर लिया है और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नारियल का बुरादा लिया है। इसमें हम इस mithai को इस तरीके से हल्का हल्का कोट कर लेंगे और इस तरीके से ये mithai बन करके तैयार है। तो इसे हम एक प्लेट में रख देंगे और इसी तरीके से हम सारे ही mithai बना करके तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, तो इसे मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितनी रसीली ये mithai बन करके तैयार हुई है। तो चलिए सभी mithai को हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेते हैं। देखिए, तो ये हमारा दूसरा mithai भी बन करके तैयार है। तो इसे भी हम नारियल के बुरादे में इस तरीके से कोट कर लेंगे, जिसे कि ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगती है। ये देखिए, ये हमारा दूसरा mithai भी बन करके तैयार है। तो चलिए अब हम सारे ही mithai को इसी तरीके से बना लेंगे। और अगर आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते हैं तो इसे आप लड्डू के जैसे बना सकते हैं, गोल गोल। ये देखिए इस तरीके से। और या फिर आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसे पेड़े के जैसे भी बना सकते हैं। ये देखिए, तो जैसा भी शेप आप रखना चाहते हैं mithai में तो उस तरीके से आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। लेकिन मैं इसे आज सिलेंडर के शेप में बना रही हूँ, तो सारे ही mithai को मैं इसी तरीके से बना करके तैयार कर लूँगी। ये देखिए, और ये देखिए मैंने सारे ही mithai बना करके तैयार कर लिए हैं। तो इस तरीके से आप भी इसे बहुत ही आसानी से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे हम थोड़ा सा और डेकोरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं बादाम, जिसके मैंने दो भाग कर लिए हैं और इसे हम इस तरीके से लगा देंगे, जिससे कि ये दिखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगी। बिल्कुल मार्केट के जैसे ये mithai बन करके तैयार हुई है और दिखने में भी ये बिल्कुल मार्केट के जैसे ही लग रही है। तो हम इस तरीके से बादाम भी इसके ऊपर लगा देंगे। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं या फिर आप इसमें चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं, जिससे कि ये और भी ज़्यादा सुंदर दिखेगी। और ये देखिए हमारा ये mithai बन करके तैयार है। बहुत ही आसानी से ये बन करके तैयार हुई है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल हलवाई के जैसे ये mithai बन करके तैयार हुई है। मुंह में जाते ही घुल जाने वाली रसीली ये mithai बन करके तैयार हुई है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।